Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है। यहाँ पे हम कुछ पॉइंट्स इंट्राडे के ऊपर भी फोकस करने वाले हैं, लेकिन Intraday TRADING हो या LONG TERM की आपकी इन्वेस्टमेंट, हमेशा समझिए फॉर्मूले को जब आप समझोगे, स्मार्ट मनी के कॉन्सेप्ट को समझोगे, यानी कि बेसिक्स को अंडरस्टैंड करोगे, तो यही फॉर्मूला है। हर जगह हम एक ही चीज अप्लाई करते हैं, बेसिक्स जो प्राइस एक्शन के होते हैं और RISK MANAGEMENT, चाहे इंट्राडे हो या LONG TERM INVESTMENT। हाँ, एक चीज बदलती है, वो है आपके एक्शंस का टाइम, यानी कि इंट्राडे के अंदर हमको वीरेंद्र सहवाग जैसे प्लेयर चाहिए होते हैं, तो LONG TERM INVESTMENT यानी मंथली वीकली के टाइम फ्रेम पे हमें राहुल द्रविड़ जैसे प्लेयर चाहिए होते हैं। समझ जरूर गए होंगे, वीरेंद्र सहवाग के स्क्वायर कट आपने जरूर देखे होंगे अगर आप क्रिकेट को फॉलो करते हो। कितनी क्विकली वो एक्शंस होते हैं इंट्राडे के अंदर, वही चीज है। और LONG TERM INVESTMENT जब मंथली वीकली की बात आती है तो उसमें कई हफ्ते कई महीने का भी पेशेंस जो है आपका ना स्टॉप लॉस हिट होगा ना आपका टारगेट हिट होगा, बट आप स्टॉक प्राइस जो है इन बिटवीन ही रहेगा, वही आपके पेशेंस लेवल को टेस्ट करता है। तो चलिए समझते हैं डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। आज मैं सीधे सीधे एग्जाम्पल लूंगा बैंक निफ्टी का। बैंक निफ्टी का एग्जाम्पल मैं क्यों ले रहा हूं उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमने आपको क्लियर कट हर बार एक ही चीज कही है, इन, अ, प्राइस एक्शन को चाहे अप साइड को देखते हो या डाउन साइड को देखते हो, ये चीज जरूर समझ लें कि अप ट्रेंड क्या होता है, डाउन ट्रेंड क्या होता है। इससे क्या होता है, आपको अपॉर्चुनिटीज मिलती है इन लेवल्स पे, ये आपका स्टॉप लॉस, इन लेवल्स पे एंट्री, ये आपका स्टॉप लॉस, ये तो अप ट्रेंड को है। सिमिलरली डाउन ट्रेंड में क्या होता है, ये देखिए सेम चीज उसका रिवर्स, यहां पे शॉर्ट ये स्टॉप लॉस, यहां पे शॉर्ट ये स्टॉप लॉस। आपको यार वाह, बेसिक से तो बहुत ही सिंपल है। भाई इसी सिंप्लिसिटी से देखिए चीजों को कॉम्प्लिकेट जब आप खुद ही करने लग जाते हो तो आपकी खुद ही की अंडरस्टैंडिंग में जो है वो प्रॉब्लम आ जाती है। आप कहोगे जब एजुकेशन की बारी आती है ना, तो अगर चीजें सिंपल होंगी तो इजीली आप एग्जीक्यूट कर पाओगे। देखिए इजीली आप एग्जीक्यूट कर पाओगे अगर आपको चीजें सिंपल तरीके से आपने समझ रखी है। तो बस यही सिंप्लिसिटी आपको यहाँ पे भी रखनी है। अब ये कि आवरली चार्ट है बैंक निफ्टी का, ये मैं आपके लिए क्यों लेके आया हूं, क्योंकि कल की जो ये कैंडल आप देखोगे बनी हुई थी ना, ये वाली कैंडल, इसने क्या दिखाया आपको, ये कैंडल अपने आप में क्या दर्शा रही है। इसकी अगर मैं बात करूं, देखिए पूरी प्राइस एक्शन की जो सीरीज हमारी है मेंबरशिप वाली, उसको देखोगे तो अब ये छोटी छोटी चीजें हैं। इस कैंडल का तो खास काफी डिटेल में वहां पे चीजें बताई गई कि क्या ये कैंडल डिनोट करती है, किस तरीके से, क्यों ये इंपॉर्टेंट कैंडल्स में से एक है, क्योंकि ये आपको दिखा रही है सेलिंग प्रेशर।
मतलब बायर्स ने, अब साइकोलॉजी समझिए इस कैंडल के पीछे की, बायर्स ने प्राइस को ऊपर धकेलने की कोशिश करी, ठीक है, लेकिन सेलिंग प्रेशर इतना था कि उन्होंने देखिए ये ओपन है, ये क्लोज है, जरूर पॉजिटिव क्लोज हुआ है, बुलिश क्लोज हुआ है, बुलिश मतलब क्लोज जो है वो ओपन से ज्यादा है, this is called bullish close. अब ये देखिए बुलिश क्लोज जरूर हुआ है, बट आप कहोगे यार ये फिर देखिए कहाँ से, कहाँ से सेलर्स ने, सेलर का प्रेशर क्लियरली दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा सेलर का प्रेशर, तो ये कैंडल इंपॉर्टेंट है। बट जब बात आती है एग्जीक्यूशन की, उसको समझेंगे। अगर आप इसी पार्ट को ही प्ले करना चाहते हो, इसको छोटे टाइम फ्रेम वाइज देखिए, कोई भी चीज़ हो ना, आप कोई भी चीज़ आपको प्ले करनी है, अगर मान लो आवरली की इंपल्स को आपको देखना है, इसकी करेक्शन को समझना है, इस इंपल्स को देखना है, इस करेक्शन को समझना है, तो भी इनको एग्जीक्यूशन छोटे टाइम फ्रेम को देखिए। अब आपको पता चलेगा कि आवरली में डायरेक्शन क्या हो सकती है, एग्जीक्यूशन कैसे होगा छोटे टाइम फ्रेम वाइज, इवन इस पार्ट को भी या इस, इस पार्ट को भी। आज का वीडियो लाने का आपके सामने मकसद जो है वो इस पार्ट के लिए है, देखिए ये वाला। और जैसा कि मैं बार-बार आपको कहता हूं, बैंक निफ्टी की अगर आप ट्रेडिंग करते हो, बैंक निफ्टी क्या इंडियन मार्केट को भी अगर आप देखो तो एक, एक टाइम होता है जिसको मैं कहता हूं एल जे टी। और अगर करेंसी, करेंसी मैं क्या कहूँगा कि कमोडिटी में अगर आप ट्रेड करते हो, खासकर क्रूड ऑयल, गोल्ड, तो आपके लिए एक टाइम है N J T, New York zone time, और L J T, London zone time. ये दो मार्केट ना, देखिए जो पैसा है ना एक्चुअल में वो कहाँ है, वो अमेरिका में है या फिर यूरोप में है, खूब पैसा है वहाँ पे, तो वो लोग मार्केट को कंट्रोल करते हैं। उन लोगों के टाइम फ्रेम को अगर आपने समझ लिया, आपने प्राइस तो देखा ही देखा, लेकिन टाइम को भी अंडरस्टैंड कीजिए। ये पड़ता है हमारे टाइम के हिसाब से डेढ़ बजे, एक बजे, इसी टाइम से आप, मैं कहूँगा पौने एक से आप ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर लीजिए और फिर आपको अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी बैंक निफ्टी की, आपको बढ़िया मूव मिलता ही मिलता है जनरली। अगर आप देखो, अगर किसी दिन नहीं मिल रहा तो आप आराम कीजिए, रेस्ट कीजिए, अदरवाइज आपको एक बेहतरीन मूव मिलता ही मिलता है। और सिमिलर टाइम पे छः सात साढ़े छः बजे से आप ट्रैक करना स्टार्ट कीजिए, चाहे क्रूड ऑयल को अगर आप देखते हो, गोल्ड को अगर आप देखते हो, जब आपकी यूएस मार्केट ओपन होती है, यानी कि न्यूयॉर्क जोन टाइम एनजेटी उनको कहता हूँ। और ये एनजेटी एलजेटी के ऊपर काफ़ी डिटेल में एक वीडियो क्रिएट कर रखा है मेंबरशिप वाली सीरीज में, आप उसको देखिए, उसको सीखिए। कोई यहाँ पे लाखों करोड़ों रुपए की फीस नहीं है, बिल्कुल बेसिक्स, बिल्कुल मैं कहूँगा नेग्लिजिबल अमाउंट के साथ वो मेंबरशिप रखी गई है ताकि उन वीडियोस की वैल्यूज आपको पता लगे। अगर आप सौ दो सौ रुपये देते हो तो उनकी वैल्यूज आपको पता लगती है कि हाँ चलिए ठीक है। अब वो इंपॉर्टेंस है। अब मैं आपको इसी पार्ट को देखिए, इसी, इसी चीज़ को, ये इंट्राडे की बात करते हैं तो हम मंथली के इंपल्स के हिसाब से जा रहे हैं। अब हम इसको समझ रहे हैं छोटे टाइम फ्रेम पे कि कैसे हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो कैसे छोटे टाइम फ्रेम पे जाना है तो कहाँ जाएंगे हम, हम जाएंगे छोटे टाइम फ्रेम आवरली का कौन सा है, देखिए जैसे हम मंथली के उसमें चलते हैं वीकली पे और डेली पे, आ, उसके बाद हम चलते हैं डेली पे, और उसी तरीके से आवरली के लिए हमारे पास आता है पंद्रह मिनट, पाँच मिनट, ये बेसिक टाइम फ्रेम है। और ये अक्रॉस पूरे फॉरेक्स मार्केट, करेंसी मार्केट, ये, ये स्टैंडर्ड टाइम फ्रेम्स है, sixty minute, fifteen minute, five minute. और अगर आप जहां मार्केट जैसे फॉरेक्स में ज़्यादा चलती है तो वहाँ पे फोर आवर का, टू आवर का, ये टाइम फ्रेम भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
अब ये देखिए, ये आपको हो गया यार क्या सिचुएशन बनी। और इवन अब ये पूरे के पूरे ये जो लेग है ये आवरली की इम्पल्स थी। इसमें अगर आप देखोगे, जैसे मैंने आपको बार बार कहा है कि फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट को अंडरस्टैंड कीजिए, चाहे आपकी LONG TERM INVESTMENT हो या फिर आप छोटे टाइम फ्रेम को प्ले कर रहे हो, चाहे बीटीएसटी कर रहे हो, इंट्राडे कर रहे हो, फॉर्मूला एक ही है। फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट को आपको समझने की जरूरत है। अब मान लो आप इस करेक्शन को अंडरस्टैंड कर रहे हो यहाँ पे, अब ये देखिए, और यहाँ पे एक चीज और काफी डिटेल में मैं फिर से रिपीट करूंगा, वाइकॉफ की चीजें बता रखी है मेंबरशिप वाली सीरीज में। वाइकॉफ भी अगर आपको करेक्शन का रिजोल्यूशन देखना है ना, समझना है ना, बॉटम एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन जोन को समझना, भाई वाइकॉफ से बढ़िया कोई भी, मैं कहूंगा वाइकॉफ बहुत ही अपने आप में अलग ही चीज है। वाइकॉफ, वाइकॉफ के अलग-अलग तरीके के, अलग-अलग तरीके के फॉर्मेशन, किस तरीके से साइन ऑफ स्ट्रेंथ बन रहा है, किस तरीके से साइन ऑफ वीकनेस बन रही है, किस तरीके से, अ, स्प्रिंग क्रिएट हो रहा है, किस तरीके से अपथ्रस्ट है, उन चीज़ों के अलग-अलग फेजेस उसके, उनको आप समझोगे ना तो ये आपकी जो चीज़ें हैं, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप मेंबरशिप से ही जो है सीखिए, उसमें तो खैर हमने बिल्कुल लेमैन वाली लैंग्वेज में बता रखा है, बट आप कोई भी बुक उठा लीजिए वाइकॉफ की, तो बहुत ही खतरनाक तरीके से ये चीज़ें समझा रखी है। स्प्रिंग का कैसे रिटेस्ट हो रहा है, इक्विलिब्रियम जोन की अगर मैं बात करूँ, ये कुछ टर्मिनोलॉजी हम अपने हिसाब से अप डाउन उसमें ऐड कर देते हैं, जैसे इक्विलिब्रियम जोन की बात करूंगा मैं, और किस तरीके से साइन ऑफ स्ट्रेंथ एसओएस बहुत इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से एसओडब्ल्यू क्रिएट होता है, that is again a very important thing. Wyckoff बहुत खतरनाक चीज़ है देखिए। उसके बाद इस करेक्शन को समझिए, आपको यार वाह, ये आज की डेट की है, इसीलिए ये वीडियो मैंने कहा क्रिएट करना चाहिए आपके लिए आज की डेट की। हम खुद यहाँ पे जब देखते हैं, चीज़ों को समझते हैं, तो कुछ लर्निंग की वीडियोज एजुकेशनल पर्पज़ के लिए आपके लिए भी क्रिएट करते हैं। और आपको यकीन नहीं होगा अगर मैं यहाँ पे आपको कुछ कमेंट्स दिखाऊं तो ये ज़रा देखिए। ओलेक्ट्रा टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें, ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक की, देखिए ग्रीन टेक में मैंने 109% प्रॉफिट बुक किया। वाह भाई, आज की डेट का बढ़ा के कितना हो गया, 120% हो गया। देखिए और भी देखिए, ये हम 137 से ट्रैक कर रहे हैं ओलेक्ट्रा को देखिए। और ये देखिए आपका वीडियो देखकर मैंने ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक 200 के प्राइस पे खरीदा। आप खुद देखिए, लेकिन मैं जो भी आप ये कर रहे हैं तो वीडियो देख के अगर आप स्टॉक खरीदते हो, क्योंकि हम रिकमेंडेशन का काम यहाँ पे नहीं करते, मैं आपसे यही कहूँगा कि जो भी चीज़ें यहाँ पे आप कर रहे हो, स्टॉप लॉस, आपका RISK MANAGEMENT, आपको एंट्री से पहले लॉस पता होना चाहिए। बाकी चीजें गई सब साइड में, प्रॉफिट सब साइड में, आपको एंट्री से पहले क्या होना चाहिए, लॉस पता। ये देखिए सर आपने 500 में प्रॉफिट बुक कर, भैया हमने एक टारगेट लिया था कि हम 137 से एंटर कर रहे हुए हैं तो 500 के लेवल के अराउंड तक वहां पे ढीला करना स्टार्ट कर देंगे और उसके बेसिस पे जो हमारी कैपेसिटी होगी रिस्क टेकिंग की उतना ही बचा के रखेंगे। तो देखिए 500 पे प्रॉफिट बुक करने को बोला था, अब 300 शेयर फ्री ऑफ कॉस्ट बचे, <laughs> मतलब प्रॉफिट भी हो गया, 300 शेयर रखे वो फ्री ऑफ कॉस्ट हो गए, मतलब उसको आप और लंबा टेक के रख सकते हो। देखिए अलग अलग कमेंट है, ये देखिए राजेश जी का है, और ये देखिए 386 पे बाई 650 पे सोल्ड, अलग अलग आप देखोगे आप कहोगे वाह। लेकिन मैं यहाँ पे इन सबसे ये देखिए एक 200 एसएमए की बात करें, 186 पे एंट्री लिया था सर। अब ये सारी चीजें पता है मैं आपको क्यों कह रहा हूं, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग है।
लर्निंग यह है RISK MANAGEMENT की। आप बहुत सारे लोग यहाँ पे वीडियोस हमारे चैनल की नहीं, अलग-अलग चैनल्स की वीडियोस देखते होंगे और स्टॉक को खरीद लेते होंगे, लेकिन मैं आपको कहूँगा ये सरासर, ये सरासर अगर आप खुद लॉस को पहले कैलकुलेट नहीं कर रहे हो और आपका पोजीशन साइज आपके लॉस के हिसाब से नहीं है, तो फिर आप बिल्कुल खतरनाक काम कर रहे हो। आपको यार क्या बात कर रहे हो, तो फिर आप बहुत खतरनाक काम कर रहे हो क्योंकि आपने पोजीशन साइज अपने लॉस के हिसाब से नहीं रखा है। जैसे मान लो हम ओलेक्ट्रा को 186, 190 के हिसाब से एंटर कर रहे थे वहां पे, और 165 का हमारा स्टॉप लॉस था और 20 पॉइंट का वो स्टॉप लॉस था। और मान लो मेरा रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी 2000 है, अ, 20,000 है टोटल उस इन्वेस्टमेंट में, तो मैं उसके 1000 शेयर खरीद सकता हूं क्योंकि मैं मैक्सिमम लॉस 20,000 अफोर्ड कर सकता हूं, इसीलिए मैं उसमें 1000 शेयर खरीद सकता हूं। लेकिन अगर आप मात्र 2000 अफोर्ड करते हो तो आप 100 शेयर से ज्यादा नहीं खरीदोगे। यही चीज आपने अपने आप को समझानी है, ये मैं आपको बस बता सकता हूं, बट एग्जीक्यूशन के टाइम पे ये आपके अंदर से आनी चाहिए। Profit is secondary, always think about the loss, always think about the max loss that you can afford. ये इंपॉर्टेंट है। यही मैं आपको उस कमेंट मैंने इसीलिए दिखाए कि भाई ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब ये देखिए, अब हम आए 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, इसी चीज़ को देखेंगे और ये पर्टिकुलर जो हमारा लंदन जोन टाइम का जो बड़ी ये मूव आती है उसको हम और छोटे टाइम फ्रेम पे लेके चलेंगे 5 मिनट में। मैं ये क्यों आपको दिखा रहा हूँ, देखिए ये आपको दिखाने का जो मेजर मकसद है ना वो यही है। अगर आप इसी पार्ट को देखो, आपको यार हाई तो पार हुआ ही नहीं, मतलब प्राइस क्लियरली रिजेक्ट हो रहा है और यहां से रिजेक्ट हो गए, फिर आता है धमाका जो कि आज मार्केट ओपन होती हो गया। चलिए ठीक है, ये तो हो गया जो होना था। लेकिन अब देखिए सिमिलर सिचुएशन, प्राइस पार करने की कोशिश करता है, लेकिन ये क्या है, बहुत सारे लोग इसको ब्रेकआउट में ट्रैप हो जाएंगे। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि कभी भी कोई भी चीज ब्रेकआउट आपको देखना हो ना, तो ब्रेकआउट से ज्यादा मुझे पुल बैक अच्छा लगता है। पुल बैक वो भी लो वॉल्यूम के साथ। पुल बैक में अगर मैं देखूं, अब आपको कह ये बैंक निफ्टी का चार्ट आप दिखा रहे हो, वॉल्यूम कहां से देखें, भाई बैंक निफ्टी का फ्यूचर चार्ट यूज कर लीजिए। अब इसी को देखिए, ये एरिया पूरा क्लियर कट आपको दिख रहा होगा, हाँ भाई रिजेक्शन इन एरिया से देखने को मिल रहा है, और ये नीचे आया, फिर लोअर हाई बनाया, आपको गया वाह, अब मौका बना स्टॉप लॉस बिल्कुल इमीडिएट वाला, डीप वाला, और बढ़िया रन, आपको गया वाह, ज्यादा मूव नहीं है। अगर आपने एक मूव भी कैप्चर कर लिया ये वाला, और इतना ही आपका रिस्क है, दिन में पूरी दिहाड़ी बन जाती है, बढ़िया वाली मैं कहूंगा इसको। आप कहोगे यार क्या मजदूरों वाली बात कर रहे हैं भैया। ये देखिए दिन का जो आपका है, आपको ज्यादा टाइम स्क्रीन पे देखने की भी जरूरत नहीं है, ये बहुत ही बढ़िया टाइम होता है। कौन सा, L J T London zone time मैं इसको कहता हूं। अब इसको ट्रेड कैसे कर रहे हैं, मान लो आपको ये समझ में आ गया। अभी मैं इसी, इसी पार्ट को एक मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके चलूंगा। देखिए ये देख रहे हो एक मिनट का टाइम फ्रेम, आपको ये समझ में आ गया 38,500 के अराउंड का ये प्राइस था कि हम नीचे जा रहे हैं, हम नीचे जा रहे हैं। और ये ब्लू लाइन रेड लाइन जो हमने यहाँ पे ड्रॉ कर रखी है, ये हम प्रीवियस वीक, प्रीवियस पीडीएच, मैं कहूँगा प्रीवियस, day high, PDM previous day low, PDL, इस तरीके से वीक का, मंथ का, डेली के हिसाब से अलग अलग लाइन ड्रॉ करते हैं, क्योंकि ये एक स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट के थ्रू हम इसको देखते हैं कि हाँ ये एरिया इंपॉर्टेंट हो सकता है, यहाँ पे सपोर्ट मिल सकता है, यहाँ पर रेजिस्टेंस मिल सकता है। अब एक मिनट के हिसाब से आप एग्जीक्यूट करने गए, देखिए आपका स्टॉप लॉस, अब आपका प्राइस क्या है यहाँ पे, स्पॉट का प्राइस क्या है थर्टी एट फोर हंड्रेड के अराउंड। अब मान लो आप उसको खरीदना है, बाई करना है या सेल करना है, क्या करोगे? या तो फ्यूचर के थ्रू या फिर ऑप्शन के थ्रू। और बैंक निफ्टी, निफ्टी में तो ऑप्शंस बढ़िया चीज देखिए, अब मैं आपको ऑप्शन पे लेके गया तो मान लो आप यहाँ पे ये मैंने थर्टी एट हमारे पास फाइव हंड्रेड का प्राइस था, तो आप अगर सेल कर रहे हो वहां पे गिर रहा प्राइस तो क्या करोगे, कॉल ऑप्शन सेल करोगे। तो आपने कहा यार ये नीचे जबरदस्त तरीके से गिरने वाला है, एटलीस्ट 300-400 पॉइंट जो भी ये नीचे गिरेगा यहाँ से, अगर मैं देखूं तो थर्टी एट फाइव हंड्रेड के लेवल से कहाँ तक गिरा है, थर्टी एट टू फिफ्टी के अराउंड तक गिरा है। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा 200-300 पॉइंट दूर का कॉल ऑप्शन जो कि इन द मनी है उसको सेल कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे थर्टी एट थाउजेंड का ही सीधे सीधे कॉल ऑप्शन लगाया, जिसकी उस टाइम पे प्राइस थी 620, तो 620 से गिर के ये 400 के लेवल तक आया था। तो ऑलमोस्ट ये मान के चलो 200 पॉइंट का जंप, अगर 200 पॉइंट का रन आपको देखने को मिला। अगर ये नहीं तो ज़्यादा दूरी नहीं तो थर्टी एट टू हंड्रेड का भी आप यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन। आपको यार वाह ये तो बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पे कितना 450 से सीधे आया है 300 के अराउंड तक। और अगर आप यहाँ पे रिस्क देखोगे आपका ना के बराबर का 20 पॉइंट का रिस्क, 500 रुपये का पर लॉट का रिस्क, आपको यार बढ़िया, ये तो बहुत ही बढ़िया सिचुएशन है। अब हाँ, अब हम बात करते हैं बाइंग की। अगर आप देख रहे हो अगर आपको ऑप्शन बाय करना है तो कौन सा बाय करोगे, ऑप्शन बाय करना है, यहाँ पे गिर रहा है तो उसको पुट ऑप्शन को बाय करोगे। पुट ऑप्शन उस टाइम का प्राइस कितना था, थर्टी एट फाइव हंड्रेड के अराउंड का। तो उस टाइम का प्राइस अगर मैं देखूं यहाँ पे तो ये प्राइस हमारा सेट होता है, टाइम देखिए टाइम कितना है, दो बजे के अराउंड का ये टाइम है, और ये टाइम देखिए दो बजे के अराउंड के, ये देखो अब सीधे सीधे 220 के अराउंड आपको मिल रहा है विद स्टॉप लॉस ऑफ थोड़ा और लगा लीजिए 200 के अराउंड का, और सीधे कहाँ तक ये गया है देखिए 400 के लेवल पे आपको मजा आ गया। ये ये देखिए, अब या इसमें ये नहीं कि सारा आपका है, इसमें अगर आप 100 पॉइंट्स 50 पॉइंट्स कुछ भी कैप्चर कर पाओ तो बहुत ही इंपॉर्टेंट। चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो इसलिए मैं आपको कहूँगा कि हमेशा बेसिक्स के ऊपर ध्यान दें, चाहे LONG TERM INVESTMENT हो या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, कोई भी तरीके की इन्वेस्टमेंट आपकी क्यों ना हो, कोई भी टाइम फ्रेम आप पिक क्यों कर, नहीं कर रहे हो, लेकिन risk management को हमेशा समझे, उसी को ही उसको हमेशा प्रायोरिटी दे risk management को। जैसे यहाँ पे इंट्राडे के अंदर हमारे पास बैंक निफ्टी में 20 पॉइंट, 30 पॉइंट, 40 पॉइंट, मैक्सिमम 50 पॉइंट तक के अंदर का हमारे पास स्टॉप लॉस है, उसके हिसाब से हम आगे अपना टारगेट लेते हैं। और फिलहाल वाइंड अप करता हूँ, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.